क्या किसी भी चावल से ब्राउन राइस बनाया जा सकता है या कुछ खास किस्म के चावल होते हैं उन्हीं से ब्राउन राइस बनता है? तो इस बारे में मैं आपको स्पष्ट करना चाहूँगा, किसी भी धान से हम ब्राउन राइस बना सकते हैं, कोई विशेष चावल इसके लिए नहीं होता है। और इसके बाद ब्राउन राइस में से जब हम पॉलिशिंग करके ब्रान हटाते हैं तो ये मिल्ड राइस बन जाता है। आजकल जैसा कि आप जानते हैं जो ब्रोकन राइस, टूटा हुआ चावल निकलता है इसमें, और जो खड़ा चावल निकलता है, अगर पोषक तत्वों के दृष्टिकोण से देखें तो जैसा कि आप जानते हैं ब्राउन राइस में से ये ब्रान निकल गया जिसमें आयरन, जिंक और फोलिक एसिड हैं, तो इसका मतलब इन पोषक तत्वों की मात्रा इनमें बहुत कम हो जाती है ब्रोकन राइस में और खड़े चावल में। खासकर आयरन तो बिल्कुल नहीं होता है, जिंक थोड़ा बहुत इसके रहता है, प्रोटीन रहती है सात परसेंट के आसपास, लेकिन आयरन बिल्कुल निकल जाता है। तो पोषक तत्वों की दृष्टिकोण से पॉलिश राइस या मिल्ड राइस जो है वो बहुत अच्छा नहीं माना जाता है, आ, कम होता है इसके अंदर जो है। और इसके अलावा आजकल एक नई विधा चल रही है कि जो टूटा हुआ चावल है इससे आप पाउडर बनाइए, बिल्कुल इसका पाउडर बना दीजिए और पाउडर बना करके उसमें बाहर से आयरन, जिंक, फोलिक एसिड मिला सकते हैं। तो इस प्रकार से जो चावल आ, मिलाने के बाद उसका आप उसको गूंथ करके आटा बनाइए, आटे में मशीन के द्वारा फिर उसमें से चावल दोबारा आप प्रिंटिंग कर सकते हैं। जिस आकार का चावल चाहिए, लंबा चाहिए, छोटा चाहिए, मोटा चाहिए, वैसा प्रिंट कर सकते हैं और उसको सामान्य चावल में मिलाएंगे तो उसमें पोषक तत्वों की मात्रा अच्छी हो जाती है। इस तरह के चावल को हम फोर्टिफाइड राइस के नाम से जानते हैं, जिसको हम राइस फोर्टिफिकेशन के नाम से जानते हैं। तो मुझे उम्मीद होगी कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी। क्या अंतर है ब्राउन राइस में, धान में, पॉलिश राइस में, ब्रान में, ब्रोकन राइस में, हेड राइस में और पोषक तत्वों के दृष्टिकोण से इनके बीच में क्या अंतर होता है। आपकी प्रतिक्रिया का हमें इंतजार रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।